अस्सलाम वालेकुम, आज मैं आपके लिए बहुत ही स्पाइसी, बहुत ही चटपटी chicken biryani की recipe लाई हूँ। आज तक आपने ये रेसिपी या ऐसी biryani कभी नहीं खाई होगी। चलते हैं अपनी रेसिपी की तरफ। मैंने एक कप ऑयल लिया, दो मीडियम साइज़ के प्याज लिए, उनको बारीक काट लिया है। उनको हम अच्छी तरह से ब्राउन कर लेंगे। गोल्डन ब्राउन हो जाएगी तो इसको मैंने निकाल के साइड पर रख लिया है। लहसुन अदरक का पेस्ट लिया है, उसके अंदर हम चिकन डालेंगे अपनी और उसके साथ हम उसकी भुनाई करेंगे। अच्छी तरह उसको फ्राई करेंगे ताकि ताकि लहसुन के साथ साथ चिकन की भी स्मेल ख़त्म हो जाए। नमक डालूँगी तो चिकन में भी इसकी टेस्ट आ जाए नमकीन सा। तो इसको हम अच्छी तरह से इसकी भुनाई कर लेंगे, साथ साथ चम्मच भी ला लेंगे। तो देखिए भुनाई हो चुकी है। अब साथ में इसके यहाँ पे टमाटर ऐड करूँगी। मैंने तीन बड़े टमाटर लिए थे, उनको बारीक काट लिया है, इनको भी डाल के हम भुनाई करेंगे। रेसिपी फुल देखनी है और स्टेप बाय स्टेप हर चीज़ होगी। बहुत ही मज़े की, बहुत ही चटखारी सी खट्टी मीठी biryani होने वाली है, तो आपको पसंद आएगी। इसको हम अच्छी तरह से भून लेंगे टमाटरों को, अच्छी सी भुनाई करेंगे ताकि हमारा मसाला अच्छा तैयार हो जाए। और ये हर चीज़ मैं इसके साथ साथ ऐड करूँगी चिकन के, ताकि चिकन में भी हर चीज़ का टेस्ट आएगा। जो जो मसाले ऐड करेंगे, जो जो चीज़ ऐड करेंगे, सब हमारी चिकन जो है वो अंदर से फीकी बिल्कुल भी नहीं होगी, बहुत ही मज़े की होगी। तो अब हम इसमें biryani मसाला ऐड करेंगे। अगर आपके पास घर वाला मसाला है वो ऐड कर ले, मैंने बाज़ार वाला यूज़ किया यहाँ पे। इसको भी हम डालेंगे ताकि इसकी भी अच्छी सी भुनाई करेंगे, ताकि मसाले की अपनी जो स्मेल होती है वो ख़त्म हो जाए। अच्छी सी भुनाई करनी है हमने। तो इसके बाद मैं इसको ढक दूँगी थोड़ी देर, हम इसको चार से पाँच मिनट, ताकि चिकन की जो अपनी यखनी है वो निकल आएगी। तो देखिए आपको नज़र आ रहा है, इसको हम भून लेंगे। अब साथ साथ हम बाकी चीज़ें ऐड करेंगे। मैंने लेमन जूस ऐड किया है, चार से पाँच लेमन लिए हैं, उनका जूस निकाल लिया वो ऐड किया है। इमली और आलू बुखारे का प्लम बनाया है, इनका जूस निकाला है वो ऐड किया है। इतनी मज़े की biryani है ये, इतना अच्छा सा टेस्ट टेस्ट आएगा, इतनी चटखारे वाली होगी कि हमारा चिकन इतना जूसी, इतना मज़े का होगा। तो देखिए इसकी अच्छे से हम भुनाई करेंगे साथ साथ, क्योंकि हमने इसी में इसको पकाना, हमने एक्स्ट्रा कोई पानी ऐड नहीं करना। तो इसी में जब ये पकेगी तो इतना अच्छा टेस्ट है। इसको ढक दिया था मैंने दो से तीन मिनट और अब हम चम्मच इसमें लाएंगे, इसको छोड़ना बिल्कुल भी नहीं है कि नीचे ना लग जाए। और मैं फिर इसमें एक कप, एक प्याली के बराबर इसमें मैं दही ऐड करूँगी। दही को मैंने अच्छी तरह फेंट लिया था तो वो इसमें ऐड करेंगे। दही का अपना पानी भी होगा तो फिर हम इसको दम पे लगा देंगे, आठ से दस मिनट तक लगाएंगे ताकि चिकन हमारी अच्छी से गल जाए, तमाम जो हमारी पानी एक्स्ट्रा ये ख़त्म हो जाए और मसाला भी हमारा तैयार हो जाए। तो इसको अब हम ढक देंगे और पकाएंगे। मीडियम से लो फ्लेम पे रखना है, हाई फ्लेम पे बिल्कुल इसको नहीं पकाना हमने। बाद में हम इसको जब हमारा ये तैयार हो जाएगा, चिकन गल जाएगा, फिर हम इसको हाई फ्लेम पे इसकी भुनाई करेंगे। अब मैं इसको ढक दूँगी। तो देखिए माशाल्लाह कितना अच्छा तैयार हुआ है हमारा मसाला। इसको मैंने अब हाई फ्लेम पे इसको भूनना है, जो एक्स्ट्रा इसका पानी रह गया वो ख़त्म हो जाए, ताकि इतना मज़े का, इतना जूसी है, इतना चटपटा सा है, बहुत ही मज़े की biryani है। आप लोगों ने लाजमी ट्राई करनी है, अपना फीडबैक देना है, कमेंट में बताना है, लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना है। चिकन रेडी हो चुकी है हमारी, तैयार हो चुका है मसाला। अब हम चावलों की तैयारी करेंगे। मैंने एक देगची ली है, उसमें लौंग, बड़ी इलायची, दालचीनी, काली मिर्च साबुत ली है, धनिया लिया और पुदीना थोड़ा सा इनको काट के डाल दिया है और अब चावल भी डाल दिए, इनको रख देंगे। चावल पक चुके हैं, इनकी तह लगाएंगे। आप चाहे तो आप दो तह भी लगा सकते हैं, मैंने एक ही तह में लगा दिया था। चावल देखिए कितने खिले खिले, कितने मज़ेदार बने हैं। चावल कभी फुल बॉयल नहीं करते, उसमें थोड़ी सी कनी रखनी चाहिए, एक या दो। अब इसको हम तैयार करेंगे। ऊपर मैंने गोल गोल टमाटर लगाए, काटे हैं, वो रखे हैं। जो प्याज ब्राउन की थी शुरू में वो डालेंगे। यहाँ पे मैं इसमें नींबू डालूँगी, बारीक बारीक काटे हुए हैं वो। तो आपके पास जो चीज़ अवेलेबल हो, आपको जैसे पसंद हो आप यहाँ पे वो ऐड कर सकते हैं। धनिया पुदीना डालूँगी, बारीक हरी मिर्च है वो डालूँगी मैं, और साथ हम अपना फूड कलर जो है वो डालेंगे। आपके पास ऑरेंज है वो डालें, जो भी अवेलेबल है, येलो है वो ले लें। मैंने ऑरेंज यूज़ किया है यहाँ पे। तो देखिए माशाल्लाह कितनी अच्छी सी लग रही है। चावल हमारे बहुत खिले खिले से हैं। अब दम पे लगा देंगे, पाँच से छः मिनट दम पे लगाऊंगी। इसी भाप में चावल जो रहते हैं थोड़े से वो भी पक जाएंगे। तो देखें कितने अच्छे लग रहे हैं। अब हम इसको मिक्स करेंगे। आपने भी ट्राई करना है और अपना फीडबैक ज़रूर देना है। तो बहुत ही मज़े की, बहुत ही जूसी biryani है, बिल्कुल भी फीकी फीकी नहीं है। इसके राइस भी बहुत मज़े के। मैंने इसमें नमक भी ऐड किया था, जब मैं चावल बॉईल कर रही थी तो नमक भी मैंने ऐड किया था इसमें। तो देखिए माशाल्लाह से कितनी अच्छी लुक आई है, कितनी मज़े की लग रही है। इसको मिक्स कर लेंगे ताकि कोई चावल भी फीका ना रहे। वैसे तो फीकी नहीं है, लेकिन फिर भी कुछ लोगों को होता है कि राइस फीके रह गए, तो बिल्कुल भी फीके नहीं होंगे। जितनी ये देखने में टेस्टी लग रही है उतनी ही खाने में भी है। आप भी ट्राई कीजिएगा। अल्लाह हाफिज़।